नमस्कार, iStudy में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पटना कलम चित्रकला के बारे में अध्ययन करेंगे और ये जानेंगे कि इस टॉपिक को परीक्षा में कैसे लिखना है। नॉर्मली अगर आप देखें यूपीएससी के अलावे तो बीपीएससी में स्पेशली या स्पेसिफिक रूप से इस चित्रकला की विशेषताओं के बारे में पूछा जाता रहा है और इस बार के भी बीपीएससी में संभावना है कि इसको पूछा जा सकता है। तो यही वजह है कि ये टॉपिक आपके लिए इम्पॉर्टेंट है और इससे रिलेटेड मैंने वीडियो पहले भी बनाया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं। तो इन दोनों वीडियो को देख लीजिएगा और तुलनात्मक रूप से जो जो आपको मेन पॉइंट अच्छा लगे आप उसको नोट्स करते चलिएगा या अपने नोट्स में डालते रहिएगा। इस ये वाला जो वीडियो है इसमें थोड़ा कुछ और डाला गया है, कुछ इसको इसमें कुछ चेंजिंग या इसमें कह दें कि अपडेट किया गया है, तो आप दोनों तरीके से देखिएगा। और साथ ही Times of India का एक बहुत ही अच्छा आर्टिकल है जिसमें जिसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है, खास करके इंग्लिश मीडियम के जो लोग होंगे उसको ज़रूर देख लीजिएगा। शुरू करता हूँ कि इस जो टॉपिक में हमें क्या-क्या स्टडी करना है। तो सबसे पहले हम पटना कलम चित्रकला की भूमिका के बारे में जानेंगे कि कैसे इसको लिखना है। साथ ही जो प्रश्न में पूछा जाता है कि पटना कलम चित्रकला की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख करें, तो प्रमुख विशेषताओं को भी हम देख लेंगे। उसके बाद है पटना कलम चित्रकला के प्रमुख चित्रकार। तो जो जो चित्रकार हैं उनके बारे में भी जान लेंगे कि अभी तक कौन-कौन से चित्रकार चर्चित रहे हैं पटना कलम के। साथ ही उनके जो महत्वपूर्ण चित्र है उस पर बात कर लेंगे, इसकी आलोचना करेंगे, इसके महत्व को समझेंगे, उसके बाद एक निष्कर्ष दे देंगे। तो शुरू करता हूँ मैं इसकी भूमिका से कि कैसे हम इसकी भूमिका को लिखेंगे। तो एक छोटी सी भूमिका मैंने आपके लिए लिख दी है, आप चाहें तो इसको अपनी भाषा में बदल लीजिएगा या इसको चेंज कर लीजिएगा या हूबहू इसी को उतार दीजिएगा। तो पटना कलम चित्रकला का जो विशेषता है उसको मैं पढ़ के सुनाता हूँ कि पटना कलम के नाम से विख्यात बिहार की यह शैली विश्व के चित्रकला की शैलियों में से एक अलग पहचान रखती है। इस चित्रकला का विकास 18वीं सदी के मध्य से लेकर 20वीं सदी के आरंभ में हुआ। वस्तुतः औरंगजेब के राजदरबार से जो कलाकार थे या चित्रकार थे उनके विस्थापन, पलायन तथा मुगल साम्राज्य के पतन के बाद अनेक कलाकारों ने क्षेत्रीय नवाबों के यहाँ आश्रय लिया। इसी के फलस्वरूप कला के अनेक क्षेत्रीय रूप उभरे। इसमें पटना कलम चित्रकला प्रमुख है। तो यही देखिएगा कि इसमें जो ये जो चित्रकला है इसकी जो भूमिका आपको लिखनी है, जिसमें दो तीन इम्पॉर्टेंट बात है कि आप भूमिका में ही बताइए। एक तो 18वीं सदी के मध्य से लेके, और दूसरा ये बताइए कि जब मुग़ल साम्राज्य का पतन हो रहा था तो उस समय जो कलाकार थे उनके सामने सर्वाइवल का संकट हो गया, यानी कि उनको उनके समक्ष जीविकोपार्जन का संकट हुआ तो वो वहाँ से पलायन करने लगे। नॉर्मली अगर आप देखिएगा तो वो जो कलाकार थे वो पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद वाले क्षेत्र में रहते थे और वहाँ से उनका पलायन हुआ पटना की तरफ, और वो पटना आए। फिर पटना में जो ब्रिटिशर्स थे उनके संरक्षण में और जो पटना के जो संभ्रांत लोग थे उनके संरक्षण में जब वो चित्र बनाना शुरू किए तो यहीं से जो कला का जो शैली उभरा उसको पटना कलम के नाम से जाना जाता है। तो इस तरीके से ये जो नामकरण है आप उसको समझिएगा कि किस तरीके से जब मुर्शिदाबाद से कलाकारों का पलायन पटना की तरफ हुआ और ये जो कलाकार थे या चित्रकार थे वो जब पटना में आके बस गए, पटना, दानापुर, आरा वाले तीनों इन, इन तीनों इलाकों में आके वो बसे और यहाँ के जो ब्रिटिशर्स थे और जो संभ्रांत लोग थे उनके संरक्षण में जब वो चित्र बनाना शुरू किए तो यही वजह था कि इसको पटना कलम चित्रकला के नाम से हम जानते हैं। उसके बाद हम इसकी विशेषताओं के बारे में बात करेंगे कि क्या-क्या प्रमुख विशेषताएं हैं। तो आप सबसे पहली विशेषता जो लिखी हुई है वो आप पढ़िए। इसमें लिखा है पहली विशेषता में कि पटना कलम चित्र शैली पर मुगल शैली, ब्रिटिश शैली तथा स्थानीय विशिष्टता इन तीनों का मिश्रण है। इस कला को इंडो ब्रिटिश कला भी कहा जाता है। तो जो पहली विशेषता है वो उसी संदर्भ में है कि ये जो चित्रकला है इस पर तीनों शैलियों का प्रभाव है। अगर आप मूल रूप से देखें, ओरिजिनली देखें, तो ये मुग़ल पेंटर्स के द्वारा विकसित हुई थी जो कि मुर्शिदाबाद वाले इलाके में प्रचलन में थी और वहीं से जो ब्रिटिशर्स लोग थे वो उसको ख़रीद के अपने देशों में ले जाते थे। इस पेंटिंग के जो ख़रीदार थे मुख्यतः ब्रिटेन के लोग थे। तो ब्रिटेन के लोग इस चित्र को ख़रीद के वो अपने यहाँ लेके जाते थे। लेकिन जब कलाकारों का मुर्शिदाबाद से पटना की तरफ पलायन हो गया और वो कलाकार पटना के आसपास आके बसना शुरू किए तो फिर इसी इलाके में ये चित्रकला विकसित हुआ और इसको नाम दे दिया गया पटना कलम चित्रकला। तो जो कलाकार थे वो स्थानीय जो विशेषताएं होती थी उनको भी अपने चित्रों में समाहित करते हैं। अगली विशेषता में उसको भी उसको भी हम लिखेंगे। तो ये आप समझिएगा कि इस कला को इंडो ब्रिटिश कला भी कहा जाता है। दूसरी जो विशेषता है कि इसका जो चित्र होता था वो मिनिएचर्स होता था, लघु चित्रों के रूप में वो होते थे। यानी कि जैसे मधुबनी पेंटिंग होता है वो आप देखें कि बड़े-बड़े दीवारों तक भी वो पहुंच जाता है, दीवारों पे बना दिया जाता है। लेकिन ये जो चित्रकला था वो लघु चित्र के रूप में था, मिनिएचर्स के रूप में था। इनमें लकड़ी काटता हुआ व्यक्ति, पालकी उठाए हुए व्यक्ति, मछली बेचती महिला, किसी जाति का नाम आप परीक्षा में मत लिखिएगा, लकड़ी जैसे लकड़ी काटता हुआ बढ़ैया लिख सकते हैं, लेकिन शब्दों को आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं कि व्यक्ति लिख दीजिए, पालकी उठाए व्यक्ति, जब बजाय कि वहाँ पे कहार शब्द का यूज किया जाए तो पालकी उठाए व्यक्ति, मछली बेचती महिला, खेत जोतता किसान, लोहे बनाता व्यक्ति, साधु सन्यासियों, पशु पक्षियों के चित्र इत्यादि होते थे।
तो इन चित्रों के माध्यम से स्पष्ट होता है कि जो चित्रकार थे वो जो यहाँ की जीवन शैली थी उनको वो कैनवास पे उतारा करते थे, उसी से संबंधित चित्र बनाया करते थे। बहुत ही स्पष्ट रूप से समझ में आ जाता है। अगर आप चित्र भी देखें तो इसी तरीके से वो चित्र बनाते थे, जो कि हमारे दैनिक जीवन में जो क्रियाकलाप होते थे या जो डेली बेसिस पे जो एक्टिविटी होती थी उन्हीं सबको वो कैनवास पे उतार दिया करते थे। ये है पालकी उठाए जो लोग व्यक्ति हैं इसमें, तो इस तरीके से चित्रों का निर्माण होता था। इन्हीं को आपको लिखना है अपने शब्दों में बना के, शब्दों में ढाल के आप अच्छे से इसको लिखिएगा। तीसरी विशेषता है इसकी कि इस चित्रकला की प्रमुख विशेषता थी कि जो कलाकार थे वो चित्रों के निर्माण के लिए स्केच का सहारा न लेकर सीधे ब्रश से ही वो चित्र बना दिया करते थे और यही इस शैली की विशिष्ट विशेषता थी। और ये जो तकनीक होता था कि सीधे आप ब्रश से ही पेंटिंग कर दीजिए, उसको कजली स्याही भी कहते हैं। यही तकनीक कजली स्याही के रूप में जानी जाती थी, जिसमें पहले वो खाका ना बना के सीधे ब्रश लिए और पेंटिंग करना शुरू कर देते थे। तो ये इसकी तीसरी प्रमुख विशेषता है, आप लिखिएगा इसको। जो चौथा है कि इसमें जो रंगों का प्रयोग होता था वो प्राकृतिक तरीके से रंगों का इस्तेमाल करते थे, जिसमें वो फूल से रंग तैयार करते थे, फल से और वृक्षों की छाल से, पत्थर से, काजल से, धातु से, नील से इत्यादि। और कुछ रंगों का नाम भी लिखना चाहिए कि कैसे कैसे वो किन किन रूपों में रंग का निर्माण करते थे, यानी रंगों के प्रकार के बारे में आप कुछ उल्लेख कर दीजिएगा। जैसे सिंदूर, सिंगरहाट, गेरुए से लाल रंग का निर्माण होता था, हरसिंगार हो गया, रामरस हो गया, या कुसुम से पीला रंग बनाया जाता था, लाजो पत्थर, लाजवर्दी पत्थर या नील से नीला रंग तैयार किया जाता था, चिराग के फूलों से या काजल से वो काला रंग तैयार करते थे, सोने से वो सुनहरा रंग तैयार कर लेते थे, एक मिट्टी थी रागरी, उससे वो सफ़ेद रंग तैयार करते थे। पत्थर से आप देखिएगा तो पत्थर से वो जो ग्रे कलर होता है वो रंग तैयार करते थे, जिसको हिंदी में धूसर कहते हैं। तो इस तरीके से वो रंगों का निर्माण जो था वो प्राकृतिक तरीके से करते थे। और ब्रशों का जिन जो निर्माण होता था वो कि गिलहरी की पूंछ से वो ब्रश बना लेते थे, भैंसों की पूंछ होता था उससे वो ब्रश तैयार करते थे, और कभी-कभी जो ऊँट थे उनसे भी, उनकी पूंछों के बाल से भी वो ब्रश तैयार कर लेते थे। तो इस तरीके से रंगों का निर्माण हो या ब्रशों का निर्माण हो, वो हर चीज़ में प्रकृति को Follow करते थे, प्राकृतिक तरीके से ही इन चित्रों का निर्माण भी वो करते थे। छठवीं विशेषता है कि जो रंगों का प्रयोग होता था वो काफ़ी डीप रंगों का प्रयोग करते थे, जिसमें वो गहरे भूरे, गहरे लाल, हल्के पीले और गहरे नीलों का प्रयोग, नीले रंगों का प्रयोग वो अपने चित्रों में कर चुके थे या करते थे। तो रंगों का भी ज़रूर जिक्र कीजिएगा। छह विशेषताओं पे मैंने चर्चा की। जो सातवीं विशेषता है कि कैनवास को बनाने के लिए चित्रकार सूत का इस्तेमाल करते थे, फटे पुराने कपड़े, बांस का इस्तेमाल वो कर लेते थे, और इन पर रंग लगाने के लिए गोंद और गोंद का वो इस्तेमाल करते थे और चित्रों का निर्माण चमड़े पर भी करते थे। यहाँ थोड़ी लाइन में हिंदी टाइपिंग में थोड़ी सी एरर हो गई, आप इसको सही कर लीजिएगा कि कैनवास बनाने के लिए चित्रकार सूत, फटे पुराने कपड़े और बांस का इस्तेमाल करते थे। जैसे कि वो हैंडमेड पेपर होता है या बम्बू शीट होती है, आइवरी और माइका यानी अबरक पे भी वो चित्र बनाया करते थे, हाथी दांत पे भी वो चित्र बनाया करते थे और रंग लगाने के लिए गोंद का इस्तेमाल करते थे। कुछ चित्रों का निर्माण अगर आप देखें तो चमड़े पे भी वो करते थे और उसके बाद कुछ चित्रों का निर्माण वो धातु तथा <coughs> जो शीशे हैं उन पर भी किया गया है। तो ये आप इसमें इसको लाइन थोड़ा ठीक कर लीजिएगा, लेकिन लिख दीजिएगा जो इसमें कहा गया है कि कैनवास का वो कैसे निर्माण करते थे। अगली विशेषता को देखिए कि इस शैली के अधिकतर चित्रों में पृष्ठभूमि का अभाव रहता था, ताकि जो कला प्रेमी हैं वो विषय वस्तु पर केंद्रित रह सकें। तो नॉर्मली अगर आप देखें तो जो लैंडस्केप होता है, जो पृष्ठभूमि होता है, उसको वो नहीं डालते थे, सिर्फ चित्र ही बना देते थे। जो भी दैनिक जीवन की चित्रें होती थी या दैनिक जीवन के जो क्रियाकलाप होते थे उन्हीं को वो हूबहू बिना लैंडस्केप के या बिना पृष्ठभूमि के कैनवास पे उतार देते थे, जिनका लक्ष्य था कि जो कला प्रेमी है वो सिर्फ विषय वस्तु पर ही केंद्रित रह सके। तो ये उनकी अद्भुत विशेषता थी। नौवीं विशेषता है कि जो चिड़ियों का चित्रण था वो काफ़ी वैज्ञानिक तरीके से होता था। अगर आप इसमें देखिएगा तो ऐसा लगता था कि ये जो कलाकार हैं या जो पटना कलम चित्रकला का जो कलाकार हैं वो पक्षियों के शरीर विज्ञान से काफ़ी परिचित थे। यही वजह था कि जो चिड़ियों का चित्रण होता था वो काफ़ी महत्वपूर्ण था। तो आप इसको लिखिएगा नौवीं विशेषता के रूप में। जो दसवीं विशेषता है कि आखिर वो मनुष्यों के चित्र किस तरीके से बनाते थे, तो उसमें चेहरा जो होता था वो पतला था, नाकें लंबी होती थीं, नाक लंबी थी, गहरी आंखें और पुरुषों की घनी मूछें दिखाई गई हैं। तो ये चित्रों की दसवीं विशेषता है। तो इस तरीके से दस विशेषताओं पे मैंने आपको बताया, चाहें तो आप इसको अच्छे से लिख लीजिएगा। सबसे पहला कि आ, ये जो शैली है उसमें इंडो ब्रिटिश शैली भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है इसके बारे में मैंने चर्चा किया था। एक बात और कि जो पटना कलम चित्रकला थे या चित्रकार थे वो ब्रिटिश टाइप में जो कैनवास होता था उस पर भी वो चित्र उनको बना के देते थे, क्योंकि मुख्य जो खरीदार थे वो वही थे और वो अपने देश ले जाते थे ताकि यहाँ की जो संस्कृति है उसको समझा जा सके। दूसरी विशेषता को भी बहुत अच्छे से लिखिएगा, ये चित्र जो होते थे वो लघु चित्र होते थे।
चित्रकला की विशेषता तीसरी डाल दीजिएगा कि वो सीधे ब्रश से ही इस्तेमाल या ब्रश से ही सीधे चित्र बनाया करते थे और इस तकनीक को कजली स्याही भी कहते थे। रंगों का निर्माण कैसे होता था प्राकृतिक तरीके से, आप उसके बारे में लिखिएगा। कुछ रंगों का भी डाल दीजिएगा कि किस तरीके से रंग वो तैयार करते थे। ब्रशों का दे दीजिएगा, फिर रंगों का, फिर कैनवास के लिए पृष्ठभूमि लैंडस्केप की बात कीजिएगा, उसके बाद चिड़ियों का चित्रण डालिएगा, उसके बाद मनुष्य की कुछ विशेषताएं बताइएगा कि किस तरीके से उनका चित्रण किया गया है। उसके बाद जो प्रमुख चित्र हैं उस पर चर्चा करनी बहुत ज़रूरी है। क्या-क्या चित्र थे जो आज भी वो चर्चा में होती है या जो प्रचलित हैं या जो संरक्षित हैं, उनके बारे में आपको प्रमुख चित्रों के रूप में अध्ययन कर बता देना है। जिसमें सबसे पहला है सेवक ना राम द्वारा निर्मित पटनिया इक्का। इक्का मतलब तांगा या घोड़ा गाड़ी जो हो गया, तो वो पटनिया जो इक्का है, घोड़ा गाड़ी है, उसके बारे में बताइएगा। दूसरा है कि माधोलाल द्वारा निर्मित विरहणी नायिका का वीणा लिए चित्र, तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट है। ये जो माधोलाल वाला जो चित्र है, विरहणी नायिका का वीणा लिए चित्र, इसी चित्र को रागिनी तोड़ी के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो रागिनी तोड़ी है ये पटना का जो खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी है, खुदा बख्श जो लाइब्रेरी है वहाँ पे इसको रखा गया है। महादेव लाल का <coughs> जो रागिनी गंधारी है वो पटना म्यूजियम में रखा गया है, तो उसको भी ध्यान दीजिएगा। ईश्वरी प्रसाद वर्मा का भारत माता का चित्र भी काफ़ी प्रचलन में है या पॉपुलर है या चर्चित है। उसके बाद शिवदयाल लाल हैं, तो इनके द्वारा निर्मित जो मुस्लिम निकाह का चित्र है वो फेमस है। तो इन सभी फेमस चित्रों को आप लिखिएगा इसी तरीके से पॉइंट वाइज, ताकि परीक्षा में साफ-साफ दिख जाए कि आपने इतने चित्रों का उल्लेख किया है या इस पे आपने चर्चा किया है, उनको लिखा है। आप चाहें तो नीचे में लिख भी सकते हैं कि इन चित्रों का जो संग्रह है वो Patna art college, Khuda Bakhsh library, Patna museum, इन तीनों में रखा गया। और साथ ही ब्रिटेन के कई चित्र जो म्यूजियम है वहाँ पे भी इन चित्रों का संग्रह है, तो उसके बारे में आप लिख सकते हैं। ब्रिटेन के म्यूजियम का उदाहरण दे सकते हैं इसमें। और खुदा बख्श लाइब्रेरी में आप इनका नाम जरूर लिख दीजिएगा कि जो माधोलाल द्वारा निर्मित विरहणी चित्रिका है, विरहणी नायिका का जो चित्र है वो खुदा बख्श लाइब्रेरी में संरक्षित किया गया, रखा गया है। पटना म्यूजियम में महादेवलाल का रागिनी गंधारी चित्र संग्रहित है, रखा गया है। तो ऐसे बता दीजिएगा ताकि सब कुछ क्लियर हो जाए। जो नेक्स्ट आपको लिखना है वो प्रमुख चित्रकारों के नाम आपको लिखने हैं। उसके बाद हम आलोचना कर देंगे, फिर महत्व बता देंगे। तो जो चित्रकार थे उसमें सेवक राम सबसे पहला थे। हुलास लाल का नाम लिखिएगा, जयराम दास का लिखिएगा, शिवदयाल लाल का नाम लिख दीजिएगा, गुरसहाय का नाम, फिर राधा मोहन बाबू का, ईश्वरी प्रसाद वर्मा, तो इन सभी का नाम आप लिखिएगा।
ताकि जो इस चित्रकार के, जो चित्रकला के जो प्रमुख चित्रकार हैं उनको सामने लाया जा सके। और यही वजह है कि जब आप इतने नामों को देख रहे हैं, सेवक राम, हुलास लाल, जयराम दास, शिवदयाल लाल, गुरसहाय, राधा मोहन बाबू, ईश्वरी प्रसाद वर्मा, ये सब चित्रकार पुरुष हैं। तो यही वजह है कि पटना कलम चित्रकला को पुरुषों की चित्रकला भी कही जाती है। तो ये एक आप आप चाहें तो इसको लिख भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं, पुरुषों की चित्रकला इसको मानी जाती है। अब ये है कि इसकी आलोचना कैसे करें, तो इसमें देखिएगा कि सबसे पहला जो है कि पटना कलम चित्रकला में जो चित्रकार थे वो चित्रों की लगातार पुनरावृत्ति करते थे, यानी बार बार एक ही चित्र बनाते थे। यही वजह था कि धीरे धीरे इनकी डिमांड कम होगी, लेकिन जैसे ही ब्रिटिशर्स चले गए तो लोग इनके चित्रों को खरीदना बंद कर दिए, लेकिन क्योंकि जो मेन ग्राहक थे वो वही वो यहाँ से चले गए और यही वजह है कि इन चित्रकारों को जो चित्र था फिर बाद में कोई ग्राहक नहीं मिला, तो धीरे धीरे ये विलुप्त हो गया। दूसरा ये भी कारण है कि ये चित्रकला जो है कैमरे के आविष्कार के बाद से इस पे बहुत ज़्यादा असर पड़ा, इनका कोई ख़रीदार फिर मिलना मुश्किल होने लगा। तो इस तरीके से इसकी आलोचना आप कर सकते हैं। ज़्यादा आलोचना करनी नहीं है, दिखाना होगा विशेषताओं के रूप में। जब सवाल में ये पूछा रहे कि आलोचनात्मक विश्लेषण करें तभी आलोचना को छेड़िएगा, नहीं तो आलोचना का एक शब्द भी आपको नहीं लिखना है। आलोचना या फिर कमियों को लिखिएगा तो सकारात्मक तरीके से। महत्व बताइए कि लोगों और उनके जीवन को चित्रों के माध्यम से कैनवास पे जगह मिली, लोगों और उनकी जीवन शैली को आ, या फिर जो उनके क्रियाकलाप थे उनको चित्रों के माध्यम से कैनवास पर जगह मिली, और जिसके द्वारा न सिर्फ भारत बल्कि भारत से बाहर के लोगों को भी आ, हमारा जो कल्चर है उनको जानने समझने का जो जरिया है वो प्राप्त हुआ, या इन चित्रों के सहारे वो हमारे जीवन शैली को वो समझ सकें, ये ज़रूर दिखाइएगा। तो इस तरीके से इसका महत्व बता दीजिएगा। साथ ही चित्रकारों की जो कल्पनाशीलता थी वो इस चित्रों में दिखाई देती थी, जो कि एक अद्भुत बात है। उसके बाद निष्कर्ष एक लाइन में लिख दीजिए कि इस प्रकार पटना कलम चित्रकला बिहार की गौरवशाली कला परंपरा का विस्मरणीय धरोहर है। भारतीय चित्रकला के विकास और स्मृति में, स्मृति कर दीजिएगा धी की कुत्ती में इसने अद्वितीय योगदान दिया है। और साथ ही एक लेटेस्ट अपडेट डाल दीजिएगा कि वर्ष 2010 में बिहार की सरकार ने पटना कलम चित्रकला को पुनर्जीवित करते हुए या पुनर्जीवित करने का प्रयास किया, जिसमें वो जो इस पर एक कैलेंडर जारी किया था। तो ये आप में चर्चा कर दीजिएगा कि वर्ष 2010 में पटना कलम चित्रकला पर एक कैलेंडर बिहार सरकार के द्वारा जारी किया गया था। तो ये इस तरीके से है। तो इस तरीके से आपको पटना कलम चित्रकला के बारे में इतना बता देना है। आपको चार पेज ही लिखने को मिलेगा, उसी में इतनी बातें आपको लिख डालनी है।
तो बाकी अगर आप Unacademy पे जुड़ना चाहते हैं तो आइएगा, फॉलो पे क्लिक कीजिएगा। आप सभी को इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक लिंक जो डाला हुआ है, दो लिंक, वो उसको आप ओपन करके फिर से देख लीजिएगा और Times of India का जो है रिपोर्ट उसको पढ़ लीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का।